Hello friends, welcome to cgpsc knowledge hub. मेरा नाम है गौरव और चलिए आज स्टार्ट करेंगे सामान्य विज्ञान के एक टॉपिक मानव रोग से, जो आपके आगामी CG sub inspector mains exam के लिए तो इम्पोर्टेंट रहेगा ही, अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट रहेगा। हमारी cg adeo online classes start हो चुकी है। आप त्रिविषयक कोर्स जिसमें आपको ग्रामीण विकास, पंचायती राज, आजीविका मिल जाएगा, उसको अवेल कर सकते हैं 1399 में। इसके साथ आपको recorded classes, PDF note, lecture wise quiz और एक साल की कोर्स वैलिडिटी मिल जाएगी। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे ऐप cgpsc knowledge hub को जरूर रेफर करें या इस नंबर में भी कांटेक्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने वर्ष 1880 में प्रभावित व्यक्ति के रक्त में मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम के बारे में खोज की थी? आपको बताना है। रॉबर्ट कोच ने, चार्ल्स लेवरन ने, रोनाल्ड रोस ने या एफ जी हॉपकिंस ने। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने वर्ष 1880 में प्रभावित व्यक्ति के रक्त में मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम के बारे में खोज की थी? सही आंसर है यह खोज की थी चार्ल्स लेवरन ने, और यह कब की थी? 1880 में। ठीक है, सही आंसर रहेगा आपका चार्ल्स लेवरन, और यह खोज हुई थी 1880 में। इसको आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने मलेरिया परजीवी के कारण मलेरिया की पुष्टि की और बताया कि मच्छर इसका वाहक है? Robert Koch, Charles Laveran, Ronald Ross या एफ जी हॉपकिंस। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने मलेरिया परजीवी के कारण मलेरिया की पुष्टि की और बताया कि मच्छर इसका वाहक है? इसका सही आंसर है यह खोज की है रोनाल्ड रॉस ने, और ये कब हुई थी? 1897 में। ठीक है, सही आंसर रहेगा इसका रोनाल्ड रोस, और यह बताया गया है 1897 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, काला अजर यह किस प्रकार की बीमारी है? आपको बताना है। प्रोटोजोअन, जीवाणु, वायरल या नन ऑफ दी अबव। काला अजर यह किस प्रकार का बीमारी है? इनमें से आपको बताना है। एक प्रोटोजोन के कारण होने वाला बीमारी है या जीवाणु, वायरल या नन ऑफ दी अबव। इसका सही आंसर है काला अजर आपका प्रोटोजोआ के कारण होने वाला एक बीमारी है। सबसे पहले काला अजर की बात करें तो इसका अफेक्टेड ऑर्गन कौन से अंग को प्रभावित करता है? ये सबसे प्रभावित करता है मानव शरीर के बोन मैरो को। और यह किस पैरासाइट से होता है? लिस्मैनिया डोनोवैनी, ये पैरासाइट का नाम है, इससे काला अजर होता है। और इसका कैरियर ये किसके द्वारा देखा जाए तो कैरी किया जाता है? सैंड फ्लाइज के द्वारा कैरी किया जाता है। काला अजर का सिम्टम्स क्या रहता है? इसमें बहुत तेज बुखार आता है। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी मानव आरबीसी और यकृत को प्रभावित करती है? काला अजर, पायरिया, मलेरिया या उपयुक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी मानव आरबीसी और यकृत को प्रभावित करती है? काला अजर, पायरिया, मलेरिया या उपयुक्त सभी। इसका सही आंसर है मानव आरबीसी और यकृत को कौन प्रभावित करता है? मलेरिया। जब मलेरिया होता है तब आरबीसी और यकृत मुख्यतः प्रभावित होते हैं। मलेरिया के बारे में बात करें तो इसमें अफेक्टेड सबसे ज़्यादा आरबीसी और लीवर को अफेक्ट करता है और ये किसके द्वारा होता है? प्लाज्मोडियम, ठीक है, इसके द्वारा एक पैरासाइट है उससे होता है मलेरिया। कैरियर कौन है इसका? फीमेल एनोफोलिस मॉस्किटो इसका मेन कैरियर रहता है। इसका मलेरिया का सिम्टम्स क्या रहता है? हाई फीवर, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी सीसी मक्खियों के कारण होती है? काला अजर, निद्रा रोग, दस्त या पायरिया। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी सीसी मक्खियों के कारण होती है? काला अजर, निद्रा रोग, दस्त या पायरिया। इनमें से आपको बताना है सीसी मक्खियों के कारण होने वाली बीमारी। सही आंसर है ये होता है निद्रा रोग। निद्रा रोग होता है आपका सीसी मक्खियों के कारण। इसकी बात करें तो इसको स्लीपिंग सिकनेस भी बोलते हैं। ये मेनली अफेक्ट करता है आपके ब्रेन को। ये किस पैरासाइट के कारण होता है? ट्रिपैनोसोमा एक पैरासाइट है, यह इसके कारण स्लीपिंग सिकनेस होता है। इसका मेन कैरियर होता है सीसी फ्लाई। और इसके सिम्टम्स क्या रहते हैं? पहले तो बुखार आएगा, बुखार के साथ साथ बहुत अधिक नींद आता है इसमें, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीसीजी का फुल फॉर्म आपको बताना है क्या है। Basic Calmette Guerin, bacillus cholera Guerin, bacillus koch Guerin या bacillus Calmette Guerin. BCG, BCG vaccine दिया जाता है, इसका फुल फॉर्म क्या है? Basic Calmette Guerin, bacillus cholera Guerin, bacillus Koch Guerin या बैसिलस क्लेमेटा ग्यूरिन। इसका सही आंसर, इसका फुल फॉर्म होता है डी, बैसिलस क्लेमेटा ग्यूरिन। बीसीजी का फुल फॉर्म रहता है, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना है, बैसिलस क्लेमेटा ग्यूरिन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने हैजा और टीबी के बारे में खोज की है? आपको बताना है Robert Koch, Charles Laveran, Ronald Ross या एफ जी हॉपकिंस। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने हैजा और टीबी के बारे में खोज की? Robert Koch, Charles Laveran, Ronald Ross या एफ जी हॉपकिंस। इनमें से आपको बताना है। इसका सही आंसर है रॉबर्ट कूच ने खोज की है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। 1882 में रॉबर्ट कूच ने हैजा और टीबी के बारे में खोज की है। सही आंसर रहेगा आपका रॉबर्ट कूच, 1882 में खोज हुई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो निम्नलिखित में से किसका वेक्टर है? आपको बताना है, मलेरिया का, डेंगू का, फाइलेरिया का या उपयुक्त सभी का।
फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो निम्नलिखित में से किसका वेक्टर है? मलेरिया का, डेंगू का, फाइलेरिया का या उपयुक्त सभी का? इसका सही आंसर है जो फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो रहते हैं वो कैरियर है आपके फाइलेरिया का। ठीक है, इसको क्लियर रखिएगा, फाइलेरिया सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, टेटनस निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? आपको बताना है, प्रोटोजोआ, जीवाणु, वायरस या none of the above. Tetanus निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? एक प्रोटोजोआ के, जीवाणु, वायरस या नन ऑफ द अबव। आपको बताना है टेटनस किसके कारण होता है। इसका सही आंसर है एक जीवाणु के कारण होता है। ठीक है, याद रखना। टेटनस इसमें अफेक्टेड ऑर्गन क्या रहते हैं? सबसे पहले वो नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। टेटनस किसके कारण होता है? जीवाणु जिसका नाम है क्लोस्ट्रीडियम टिटानी, इसके कारण होता है। इसके सिम्टम्स क्या रहते हैं? फीवर आता है और जो जबड़ा रहता है वो बंद होने लगता है टेटनस। ठीक है, इसको ध्यान रखना, जीवाणु के कारण होता है जिसका नाम रहता है क्लोस्ट्रीडियम टिटानी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्यूबरकुलोसिस को निम्नलिखित में किस नाम से जाना जाता है? सफ़ेद प्लेग, ब्लैक प्लेग, लाल प्लेग या ग्रीन प्लेग। ट्यूबरकुलोसिस को निम्नलिखित में से किसके नाम से जाना जाता है? सफ़ेद प्लेग, ब्लैक प्लेग, लाल प्लेग या ग्रीन प्लेग। इनमें से आपको बताना है। इसका सही आंसर है ट्यूबरकुलोसिस को जाना जाता है सफ़ेद प्लेग के नाम से। ठीक है, इसको आपको ध्यान में रखना है। ट्यूबरकुलोसिस की बात करें तो मेनली लंग्स को अफेक्ट करता है और यह किसके कारण होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण होता है ट्यूबरकुलोसिस। में क्या क्या सिम्टम्स आते हैं? रेस्पिरेटरी डिफ़िकल्टीज, मतलब सांस लेने में तकलीफ होती है, बहुत ज़्यादा खांसी आती है, घुटन होती है, तो ये सब ट्यूबरकुलोसिस के मेन सिम्टम्स है। ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, टीकाकरण का मुख्य उद्देश्य क्या है आपको बताना है। प्रतिरक्षा प्रणाली को उत्तेजित करने के लिए, एंटीबॉडीज़ का उत्पादन करने के लिए, ए या बी दोनों या बीमारी को तेज़ी से फैलाने के लिए। टीकाकरण का मुख्य उद्देश्य क्या है इनमें से आपको बताना है। प्रतिरक्षा प्रणाली को उत्तेजित करना, एंटीबॉडीज़ का उत्पादन करना, ए और बी दोनों या बीमारी को तेज़ी से फैलाना। इसका सही आंसर है टीकाकरण का मुख्य उद्देश्य है सबसे पहले प्रतिरक्षा प्रणाली को उत्तेजित करना और एंटीबॉडीज़ का उत्पादन करना। ठीक है, सही आंसर रहेगा आपका सी, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, डीपीटी का फुल फॉर्म का आपको बताना है। ऑप्शन ए है diarrhoea filaria tetanus, option B है diphtheria plague tetanus, option C है diphtheria polio treatment, option D है डिप्थीरिया पर्टुसिस टेटनस। डीपीटी का फुल फॉर्म क्या है?
डीपीटी आपने सुना ही होगा, उसका फुल फॉर्म आपको बताना है। इसका सही आंसर है जी डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनेस। डीपीटी का फुल फॉर्म है डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनेस, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कवक अस्थमा का कारण बनता है? Aspergillus fumigatus, Tinea pedis, Acarus scabies या ट्रैकोफेटस ल्यूरोकोसम। निम्नलिखित में से कौन सा कवक अस्थमा का कारण बनता है? एस्परगिलस फ्यूमिगेट, टिनाई पेडिस, स्कैरस स्केबीज या ट्रैकोफेटम ल्यूरोकोसम। सही आंसर है अस्थमा का मेन कारण बनता है एस्परगिलस फ्यूमिगेट, इसको आपको ध्यान में रखना है। अस्थमा एस्परगिलस फ्यूमिगेट्स के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, ल्यूकोसाइट की संख्या में असमान वृद्धि को क्या कहा जाता है? आपको बताना है। मस्तिष्क कैंसर, हड्डी का कैंसर, रक्त का कैंसर या अग्नाशय का कैंसर। ल्यूकोसाइट्स की संख्या में असमान वृद्धि को क्या कहा जाता है? मस्तिष्क कैंसर, हड्डी का कैंसर, रक्त कैंसर या अग्नाशय का कैंसर। सही आंसर है, जब ल्यूकोसाइट्स की जब संख्या बढ़ने लगती हो तो उसको रक्त का कैंसर कहा जाता है। सही आंसर रहेगा आपका ब्लड कैंसर। ल्यूकोसाइट्स की अगर संख्या बढ़ने लग गए, अगर लग जाती है तो उससे रक्त कैंसर होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हेपेटाइटिस निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है? मस्तिष्क, हृदय, फेफड़े या यकृत। हेपेटाइटिस निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है? मस्तिष्क, हृदय, फेफड़े या यकृत। इनमें से आपको बताना है। इसका सही आंसर है हेपेटाइटिस प्रभावित करता है आपके यकृत को, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एडिस इजिप्टी निम्नलिखित में से किस बीमारी का एक वेक्टर है? डेंगू का, मलेरिया का, जीका का या उपयुक्त सभी का? एडिस इजिप्टी निम्नलिखित में से किस बीमारी का एक वेक्टर है? कैरियर बोल सकते हैं या एडिस इजिप्टी उससे एक बीमारी को दूसरे तक फैलाने का काम करता है, उसको वेक्टर बोलते हैं। इसका सही आंसर है एडिस इजिप्टी वेक्टर है आपका डेंगू का, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पोलियो किस प्रकार का बीमारी आपको बताना है? एलर्जी, जीवाणिक, विषाणु जनित या प्रोटोजोआ परजीवी। जो आपका पोलियो रहता है किस प्रकार का बीमारी है? एलर्जी है, जीवाणिक है, विषाणु जनित है या प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होने वाला बीमारी है? इनमें से आपको बताना है। सही आंसर है पोलियो होता है आपका जीवाणु जनित, ठीक है, इसको याद रखिएगा।
माइग्रेन किस प्रकार का बीमारी है आपको बताना है। एक एलर्जी है, जीवाणिक है, विषाणु जनित है या प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होने वाला एक बीमारी है। जो आपका माइग्रेन होता है जिसमें व्यक्ति का सर देखा जाए तो बहुत दर्द होता है, असहनीय दर्द होता है, इसका भी मेरे ख्याल से ट्रीटमेंट नहीं है। ये किसके कारण होता है? माइग्रेन होता है आपका एक एलर्जी के कारण, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। माइग्रेन एक एलर्जी है एक टाइप का, ठीक है, उसमें बहुत सर दर्द करता है और इसका अभी इलाज नहीं है। अगला क्वेश्चन है, ब्यूलीमिया किस प्रकार का विकार है? व्यक्ति को नींद आना बंद हो जाता है इसके कारण, व्यक्ति बोलना बंद नहीं करता है, व्यक्ति खाना बंद नहीं करता है या व्यक्ति चलना बंद नहीं करता है। ब्यूलीमिया यह किस प्रकार का एक विकार है, इनमें से आपको बताना है। इसका सही आंसर है ब्यूलीमिया में क्या होता है, व्यक्ति खाना कभी बंद नहीं कर पाता है। इसको आपको ध्यान में रखिएगा, ब्यूलीमिया एक प्रकार का विकार होता है, उसमें क्या होता है, व्यक्ति खाना बंद नहीं कर पाता है, ठीक है। सही आंसर रहेगा आपका सी, व्यक्ति खाना बंद नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा बीमारी आयरन डस्ट के सांस लेने के कारण होता है? आपको बताना है हीमोफीलिया, कार्सिनोमा, ल्यूकेमिया या सिड्रोसिस। इनमें से कौन सी बीमारी आयरन डस्ट के सांस लेने के कारण होता है? हीमोफीलिया, कार्सिनोमा, ल्यूकोमिया, ल्यूकेमिया या सिड्रोसिस। सही आंसर है जब आयरन डस्ट को सांस लिया जाता है तो उससे होता है सिड्रोसिस, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक आनुवंशिक बीमारी है जिससे व्यक्ति थक्के जमने की क्षमता को खो देता है? हीमोफीलिया में, कार्सिनोमा में, ल्यूकेमिया में या सिड्रोसिस में। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक आनुवंशिक बीमारी है जिसमें व्यक्ति थक्के जमने की क्षमता खो देता है? मतलब जो व्यक्ति का खून का थक्का जो जमता है ना, वो उसमें उस बीमारी के कारण नहीं जमता है। इसका सही आंसर है व्यक्ति जो रहता है खून के थक्के जमने की क्षमता को कब खोता है? जब उसको हीमोफीलिया होता है। हीमोफीलिया एक बीमारी है जिसमें व्यक्ति जो खून का थक्का जमता है ना, वो नहीं जम पाता है, तो उसके कारण एक्सेसिव ब्लीडिंग होता है और ये बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है। सही आंसर रहेगा आपका ए, हीमोफीलिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें किस दृष्टि दोष आँखों के लेंस के कम लचीलेपन के कारण उत्पन्न होता है जो वस्तुओं पर ध्यान केंद्रित करने की क्षमता खो देता है? इनमें से आपको बताना है मायोपिया में, प्रेसबायोपिया में, हाइपरमेट्रोपिया में या उपयुक्त सभी।
निम्नलिखित में से किस दृष्टि दोष में आँखों के लेंस के कम लचीलेपन के कारण उत्पन्न होता है जो व्यक्ति ध्यान केंद्रित करने की क्षमता को खो देता है? सही आंसर है, ऐसा होता है आपका प्रेस बायोपिया में। प्रेस बायोपिया में क्या होता है, जो आँखों के लेंस रहते हैं वो कम लचीलेपन के कारण वो जो आँखों की फोकस करने की क्षमता होती है ना, वो व्यक्ति खो देता है, ठीक है, उसको प्रेस बायोपिया बोलते हैं। फिर जो हाई मेट्रोपिया होता है, शॉर्ट साइटनेस, इसमें क्या होता है, आदमी दूर का चीज़ नहीं देख पाता है, ठीक है। मायोपिया में इसको शॉर्ट साइटनेस भी बोलते हैं, इसमें आदमी दूर का चीज़ नहीं देख पाता है। हाइपरमेट्रोपिया में इसको लॉन्ग साइटनेस बोलते हैं, इसको, इसमें आदमी पास का चीज़ नहीं देख पाता है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी एक हेलमिन्थिस है, निम्नलिखित में से किस बीमारी का कारण बनता है आपको बताना है। फाइलेरिया, मलेरिया, डेंगू या जीका। वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी एक हेलमिन्थिस है, निम्नलिखित में से ये किस बीमारी का कारण बनता है? फाइलेरिया का, मलेरिया का, डेंगू का या जीका का? इसका सही आंसर है वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी कारण बनता है आपके फाइलेरिया। एलिफेंटेसिस बोलते हैं इसको, हाथी पाव। इससे किसके कारण होता है? वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी के कारण, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारू, बीमारी एक जीवाणु संक्रमण के कारण होती है जो मुख्य रूप से फेफड़े को प्रभावित करती है? ट्यूबरकुलोसिस, लाइमी डिसीज, क्लिमडिया या एंथ्रैक्स। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक जीवाणु संक्रमण के कारण होती है जो मुख्य रूप से फेफड़े को प्रभावित करती है? सही आंसर है आपका ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। ट्यूबरकुलोसिस मेनली एक जीवाणु के कारण होती है जो मानव फेफड़े को प्रभावित करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक आनुवांशिक उत्परिवर्तन के कारण होती है जो असामान्य हीमोग्लोबिन के उत्पादन की ओर ले जाती है? Sickle cell anaemia, thalassaemia, haemophilia या ल्यूकेमिया। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक आनुवांशिक उत्परिवर्तन के कारण होती है जो असामान्य हीमोग्लोबिन के उत्पादन की ओर ले जाती है? Sickle cell anaemia, thalassaemia, haemophilia या ल्यूकेमिया। इसका सही आंसर है सिकल सेल अनीमिया, ठीक है। ये सब जितने भी विकार होते हैं वो सब सिकल सेल अनीमिया में होते हैं, आपको इसको ध्यान रखना है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायु मार्ग की सूजन और संकीर्णता की विशेषता है जिससे सांस लेने में कठिनाई होती है? Asthma, chronic obstructive pulmonary disease COPD या एम्फिसीमा या ब्रोंकाइटिस। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायु मार्ग की सूजन और संकीर्णता की विशेषता है जिससे सांस लेने में कठिनाई होती है? इसका सही आंसर है यह प्रॉब्लम होती है आपके अस्थमा में। ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा, अस्थमा में जो वायु मार्ग है उसमें सूजन और इन्फेक्शन हो जाता है, उससे सांस लेने में कठिनाई होती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, सही आंसर है आपका अस्थमा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक वायरल संक्रमण के कारण होती है जो यकृत को प्रभावित करती है? Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C या उपयुक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक वायरल संक्रमण के कारण होती है जो यकृत को प्रभावित करती है? Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C या उपयुक्त सभी। सही आंसर है उपयुक्त सभी। ठीक है, इसको ध्यान में रखना है, उपयुक्त सभी। हेपेटाइटिस ए, बी और सी यकृत को प्रभावित करती है और यह एक वायरल संक्रमण के कारण होती है। सही आंसर आपका उपयुक्त सभी होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी इंसुलिन की कमी या इंसुलिन का प्रभावी ढंग से उपयोग करने में असमर्थता के कारण होती है? Type one diabetes, type two diabetes, gestational diabetes या ह्यूमोग्लाइसीमिया। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी इंसुलिन की कमी या इंसुलिन का प्रभावी ढंग से उपयोग करने में असमर्थता के कारण होती है? इनमें से आपको बताना है। सही आंसर है आपका जो टाइप टू डायबिटीज़ रहता है, टाइप टू डायबिटीज़ में उसमें क्या रहता है, इस उस बीमारी में इंसुलिन की कमी या इंसुलिन का जो प्रभावी ढंग से उपयोग करने की जो व्यक्ति की क्षमता रहती है वो व्यक्ति खो देता है। सही आंसर रहेगा आपका टाइप टू डायबिटीज़। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी मस्तिष्क जो कोशिकाओं को प्रगतिशील अधपतन की विशेषता है जिससे स्मृति हानि और अन्य संज्ञानात्मक हानि होती है? Parkinson Parkinson disease, multiple sclerosis, Alzheimer disease या स्किज़ोफ्रेनिया। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी मस्तिष्क कोशिकाओं को प्रगतिशील अधपतन की विशेषता है जिससे स्मृति हानि और अन्य संज्ञानात्मक हानि होती है? इसका सही आंसर है आपके अल्जाइमर डिसीज़ में ये सब जितने भी प्रॉब्लम्स हैं वो आती है। उसमें व्यक्ति को क्या होता है, सबसे पहले तो मस्तिष्क कोशिकाओं के प्रगतिशील अधपतन होता है और उससे स्मृति हानि और जितने भी देखा जाए तो ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम आते हैं वो आपके अल्जाइमर डिसीज़ में आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विटामिन डी की कमी के कारण होता है? स्कर्वी, रिकेट्स, पेलेग्रा या बेरीबेरी। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विटामिन डी की कमी के, के कारण होता है? स्कर्वी, रिकेट्स, पेलेग्रा या बेरीबेरी, इनमें से आपको बताना है। इसका सही आंसर है जब व्यक्ति में विटामिन डी की कमी रहती है तो उसको होता है रिकेट्स। ठीक है, इसको आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही करते हैं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Gaurav Bhandarkar. और इस लेक्चर की जो पीडीएफ और मेरे हर लेक्चर की पीडीएफ आप हमारे ऐप cgpsc knowledge hub में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ मंथली बेसिस पे हम लोग अपडेट कर देते हैं। ठीक है, this is Gaurav Bhandarkar signing off for today. Thank you.